लोकसभा का बिगुल बजते ही आचार सहिंता लागू हो गई और जिसके बाद मेरट पुलिस और प्रशासन एक्शन मूड में आ गई है आपको बता दे कि 11 अप्राल से होने वाले इलेक्शन को लेकर आचार सहिंता लागू कर दी गई है जिसके चलते पुलिस और प्रशासन ने होडिकों को उतारना भी शुरू कर दिया है अधिकारियों के द्वारा बताया जा रहा है कि अगर दिवार पर भी पोस्टर या ऐसा कुछ लिखा जाएगा जिसमें अचार सहिंता का उलंगन हो उसके खिलाफ सक्त से सक्त करवाई की जाएगी इसमें जो भी नियमानुसार है नियमानुसार वैनर पौस्टर धंडे या कोई इनको सहबाक करनी है तो उसकी नियमानुसार पर्विशन है उस पर्मिशन का जो भी अगर कोई पारण नहीं करता है या तरात दस वज़ेसे सब्सक्राइब करें अगर कोई लाउड स्पेकर या माइक इस टाइप परवर्तित करेगा तो उसके बुरुद्ध मुकदमा हम लोग पंजिकत करके और विवेचनात करें अब यहां चल रहा है पुरे शेहर में जो है जाल लगा हुआ है किस तरह से अभियान चलेगा और क्या-क्या इसके तहकिया जाए जैसे हम सब योगत है कि मानिनी निर्वाचान आयोग के द्वारा चुनाव की तिती गोसित होते हैं अचार संहिता लागू हो गई है उस अनु कि भी करवाई की जाएगी तो सब क्या गाडियों में होट जो लगे है जंडे लगे है बैनर लगे है उन सब को सभी चीजों को जो मानिनी निर्वाचान आयोग के आदास अचार संहिता के जो नियाम है वेवस्ता है उसके अनुरूप हम लोग उसका पालन सुलिश्चित कर सुरूब भी कर दी है कब तक संभावित प्रतियासियों गोदी इस बारे में कुछ इंस्ट्रेक्शन के हैं सबको आचार संहिता का सबको एक बार जानकारी रहती है फिर भी जिला निर्वाचान अधिकारी द्वारा सभी प्लिटिकल पार्टिस के जो दिसा निर्देश है उसकी काफी भी प्लट कराई जाएगे सबको सुचिर्वी किया जाएगा जाएगा जो अब तक यह जो अधिक्शन पाई जाती है तो माननी आयोग के जो दिसा निर्देश है उसके विरुत वैधानी कारवाई की जाएगी